Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो इस वीडियो हम बात करेंगे जापानीज लीग के मैच के बारे में जो गाइस खेला जाएगा यहाँ से शिमिजू एस पुल से और गाम्बा ओसाका के बीच में होने वाले इस मैच के बारे में। तो गाइस इस वीडियो में इन दोनों टीमों के रिसेंट फॉर्म और इन दोनों टीमों के प्लेयर्स के बारे में बात करेंगे, कौन से प्लेयर ने कितना गोल और कितना असिस्ट किए। और गाइस बात करेंगे जब ये दोनों टीमें आपस में खेलती हैं तो क्या रहता है इन दोनों टीमों का हेड टू हेड रिकॉर्ड, और गाइस वो कौन से प्लेयर हैं जो कंसिस्टेंट गोल करता है इन दोनों टीमों की तरफ से, और कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट प्लेयर्स के बारे में बात करेंगे जिनका ड्रीम इलेवन पर काफ़ी लो सिलेक्शन रहेगा और उन्हें आप अपनी स्मॉल लीग टीम में कैप्टन प्लस वाइस कैप्टन बना सकते हो। वीडियो कंप्लीट देखने के बाद और प्लेयर का कंप्लीट रिकॉर्ड देखने के बाद। तो गाइस सबसे पहले नजर डालते हैं जापानीज लीग की पॉइंट्स टेबल पर। तो गाइस फिलहाल हम आ चुके हैं जापानीज लीग की जो पॉइंट्स टेबल वहां पर। तो सबसे पहले नजर डालते हैं गाम्बा ओसाका इस लीग में थर्टीन पोजीशन पर है। वहीं पर बात करें शिमिजू एस पुल से इस लीग में फोर्टीन पोजीशन पर है। तो गाइस दोनों टीमों ने इस लीग में तेईस तेईस मैच खेले हैं और दोनों टीमें इस लीग की आप मान सकते हो मिड टेबल टीमें हैं। तो गाइस गाम्बा ओसाका तेईस मैच खेल चुकी है, जिनमें से सात मैच इस टीम ने विन किए हैं, पांच मैच ड्रॉ खेले हैं और ग्यारह मैच इस टीम ने लॉस किए हैं। अटैकिंग वाइज सत्रह गोल किए हैं और तेईस गोल इस टीम ने डिफेंसिव वाइज कंसीड भी किए हैं। तो गाइस तेईस मैच में सत्रह गोल स्कोर करना आप मान सकते हो जो इसका अटैक है प्रत्येक मैच में zero point seven goal per match score करने का एवरेज रखता है। वहीं पर बात करें इसने तेईस मैच में तेईस ही गोल डिफेंसिव वाइज कंसीड किए हैं, तो इसका जो डिफेंस है प्रत्येक मैच में one goal per match score concede करने का एवरेज रखता है। अटैकिंग वाइज प्रत्येक दो मैच में सिर्फ ये टीम एक ही गोल कर पाती है, लेकिन डिफेंसिव वाइज ये टीम जल्दी से गोल कंसीड नहीं करती, एक बेहतर टीम के सामने ही प्रत्येक मैच में एक ही गोल कंसीड करती है। अब गाइस बात करें शिमिजू एस पुल से इस लीग में तेईस मैच खेल चुकी है, जिनमें से पांच मैच इस टीम ने विन किए और नौ मैच इस टीम ने ड्रॉ भी खेले, नौ मैच इस टीम ने लॉस भी किए हैं। अटैकिंग वाइज चौबीस गोल किए हैं और डिफेंसिव वाइज इस टीम ने बत्तीस गोल कंसीड किए हैं। तो गाइस तेईस मैच में चौबीस गोल स्कोर करना आप मान सकते हो जो इसका अटैक है प्रत्येक मैच में वन गोल पर मैच स्कोर करने का एवरेज रखता है। वहीं पर बात करें इसने तेईस मैच में बत्तीस गोल डिफेंसिव वाइज कंसीड किए तो इसका जो डिफेंस है प्रत्येक मैच में one point three goal per match score concede करने का एवरेज रखता है। अटैकिंग वाइज ये टीम प्रत्येक मैच में एक गोल पर मैच स्कोर करती है और डिफेंसिव वाइज भी ये टीम कहीं ना कहीं प्रत्येक मैच में one goal per match score concede कर देती है और कभी कभी देखा बेहतर टीम के सामने प्रत्येक मैच में दो गोल पर मैच स्कोर भी कंसीड कर देती है। तो गाइस दोनों टीमों की जो परफॉर्मेंस है इस लीग में अटैकिंग वाइज और डिफेंसिव वाइज आप मान सकते हो बिल्कुल एवरेज है। यहाँ से गाम्बा ओसाका का तो परफॉर्मेंस अटैकिंग वाइज कुछ खास देखने को नहीं मिला, लेकिन डिफेंसिव वाइज काफी अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिला, मतलब one goal per match score concede, मतलब एक बेहतर टीम के सामने गोल कंसीड करती है, वरना हल्की टीम के सामने तो एक टीम गोल कंसीड भी नहीं करती। लेकिन शिमिजू एस पुल से पॉइंट्स टेबल के अकॉर्डिंग फिलहाल के टाइम पर attacking wise one goal per match score, defensive wise भी आप मान सकते हो तो कहीं ना कहीं प्रत्येक मैच में गोल कंसीड कर देती है। तो गाइस अब बात आती है किस टीम को हम अपनी dream eleven team में एक फेवरेट टीम मान के चले इन दोनों टीमों में से। तो गाइस मैं हल्का सा फेवरेट यहाँ से गाम्बा ओसाका को मान के चलता हूँ। क्यों? क्योंकि इसका जो परफॉर्मेंस रहा है अभी तक प्रीवियस सीजन में काफ़ी बेहतरीन देखने को मिला, इसीलिए मैं यहाँ से गाम्बा ओसाका को एक फेवरेट टीम मान के चलता हूँ। लेकिन गाइस हम बात करेंगे जब ये दोनों टीमें आपस में हेड टू हेड मैचेस खेलती हैं तो क्या परफॉर्मेंस देखने को मिलता है इन दोनों टीमों की ओर से, और वहाँ से क्लियर हो जाएगा कि कौन सी टीम इस मैच में फेवरेट टीम होने वाली है हमारी स्मॉल लीग टीम बनाने के लिए ड्रीम इलेवन पर। तो गाइज इन दोनों टीमों के बीच में आप यहां से अंदाजा लगा सकते हो पांच मैच खेले गए हैं, जिनमें से शिमिजू एस पुलसे ने सिर्फ एक ही मैच विन किया, बल्कि एक मैच ड्रॉ भी खेला और तीन मैच इस टीम ने लॉस किए हैं। Attacking wise zero point eight goal per match score, मतलब गाम्बा ओसाका टीम के सामने ये टीम प्रत्येक मैच में गोल नहीं करती, बल्कि गाम्बा ओसाका इस टीम के सामने प्रत्येक मैच में कम से कम one point two goal per match score करती है। मतलब अटैकिंग वाइज इस टीम का परफॉर्मेंस आप मान सकते हो एवरेज रहा, लेकिन डिफेंसिव वाइज कहीं ना कहीं प्रत्येक मैच में ये टीम कहीं ना कहीं गोल कंसीड कर देती है। अब गाइस बात करें जो पिछला मैच इन दोनों टीमों के बीच में हुआ तो उसका रिजल्ट यहाँ से जीरो जीरो ड्रॉ देखने को मिला, मतलब दोनों टीमों की तरफ से डिफेंसिव परफॉर्मेंस खेला गया, बल्कि अटैकिंग वाइज एक भी गोल इस टीम की तरफ से नहीं हुआ। लेकिन उससे पिछले मुकाबला शिमिजू एस पुल से इस टीम के सामने टू जीरो से विन कर गई थी, लेकिन उससे पिछले तीन मुकाबले और तीनों को तीन मुकाबले यहाँ से गाम्बा ओसाका विन कर गई। तो आप यहाँ से अंदाजा लगा सकते हो पिछला प्रीवियस सीजन कितना बेहतरीन था गाम्बा ओसाका का, लेकिन रिसेंट का अकॉर्डिंग देखा जाए तो एक हल्की टीम गाम्बा ओसाका ही रहने वाली है, लेकिन performance up to the mark चलता रहता है। लेकिन मैं यहाँ से अभी भी सिम मतलब गाम्बा ओसाका को के हल्का सा फेवरेट टीम मान के चलता हूँ। लेकिन गाइस हम बात करेंगे इन दोनों टीम जो रिसेंट फॉर्म है उसका अकॉर्डिंग फिलहाल के टाइम पे जो परफॉर्मेंस है उसके बारे में। तो गाइस गाम्बा ओसाका ने जब इस टीम के सामने मैच खेला ना तो अटैकिंग वाइज प्रत्येक मैच में गोल किया है। आप यहाँ से देख सकते हो इस मैच में दो गोल किए हैं, इस मैच में तीन गोल किए हैं और इस मैच में एक गोल मतलब एक गोल स्कोर किया। और डिफेंसिव वाइज सिर्फ दो मैच में इस टीम ने दो ही गोल कंसीड किए, पिछले तीन मैच में से दो गोल कंसीड किए। तो परफॉर्मेंस इस टीम का पहले बेहतर रहा, लेकिन फिलहाल के टाइम पर देखा जाए तो यहाँ से शिमिजू एस पुलसे की ओर जाता है सारा का सारा फेवर, पॉइंट्स टेबल के अकॉर्डिंग भी और हेड टू हेड के अकॉर्डिंग भी। अब बात करते हैं रिसेंट फॉर्म का अकॉर्डिंग फिलहाल के टाइम पर जो इन दोनों टीम का परफॉर्मेंस है उसके बारे में। तो गाइस शिमिजू एस पुलसे रिसेंटली छह मैच खेल चुके हैं, जिनमें से दो मैच विन, तीन मैच ड्रॉ, सिर्फ एक ही मैच लॉस किया है। Attacking wise one point three goal per match score किया, लेकिन one point three goal per match score concede किया। तो गाइस अटैकिंग वाइज ये टीम प्रत्येक मैच में गोल करती भी है और डिफेंसिव वाइज प्रत्येक मैच में टीम गोल कंसीड भी करती थी। अब गाइस बात करें जो पिछला मैच शिमिजू एस पुलसे योकोहामा के सामने टू टू से मैच को ड्रॉ खेलकर आ रहे। अटैकिंग वाइज दो गोल किए, लेकिन डिफेंसिव वाइज इस टीम ने दो गोल कंसीड भी किए। लेकिन उससे पिछले मुकाबला कावासाकी फ्रंटेले के सामने ये टीम टू जीरो से लॉस कर गई और कावासाकी जो कि one of the best attacking और डिफेंसिव वाइज टीम है उसके सामने लॉस इसका बनता है। लेकिन उससे पिछले मुकाबले ये टीम टू टू से अगेन मैच को ड्रॉ खेला और उससे पिछले मुकाबला टू वन से विन और गाइज उससे पिछले मुकाबला वन जीरो से विन, फिर यहाँ से इस टीम ने अगेन वन वन से ड्रॉ खेला। तो गाइज इसका जो परफॉर्मेंस है रिसेंटली अटैकिंग वाइज प्रत्येक मैच में गोल करती है और डिफेंसिव वाइज भी कहीं ना कहीं प्रत्येक मैच में गोल कंसीड भी कर देती है। तो गाइज परफॉर्मेंस आप मान सकते हो कि एवरेज चल रहा है अटैकिंग वाइज और डिफेंसिव वाइज भी। अब गाइज बात करें गाम्बा ओसाका का जो रिसेंट फॉर्म है उसका अकॉर्डिंग फिलहाल टाइम पर जो परफॉर्मेंस है उसके बारे में। तो गाइस गाम्बा ओसाका ने रिसेंटली छह मैच खेले जिनमें से तीन मैच विन, अभी तक एक भी मैच ड्रॉ नहीं खेला, बल्कि तीन के तीन मैच इस टीम ने लॉस किए हैं। Attacking wise one point three goal per match score किया, defensive wise one point two goal per match score concede किया। तो गाइस ये टीम भी अटैकिंग वाइज फिलहाल के टाइम पर प्रत्येक मैच में कम से कम वन गोल या दो गोल पर मैच स्कोर करती है और डिफेंसिव वाइज भी आप मान सकते हो कहीं ना कहीं प्रत्येक मैच में गोल कंसीड भी कर ही देती है। अब गाइस बात करें जो पिछला मैच गाम्बा ओसाका टू वन से लॉस करके आ रहे हैं, अटैकिंग वाइज एक गोल किया लेकिन डिफेंसिव वाइज इस टीम ने दो गोल कंसीड किए। लेकिन उससे भी मुकाबला गाम्बा ओसाका ने थ्री टू से योकोहामा के सामने लॉस किया और उससे भी मुकाबला विसेल कोबे मतलब वेगाल्ते सेंदाई के सामने वन जीरो से विन, फिर यहाँ से टू जीरो से विन, फिर उससे भी मुकाबला टू वन से विन। तो गाइज आप यहाँ से देख सकते हो इस टीम ने तीन मैच विन भी किए और अटैकिंग वाइज इस टीम ने प्रत्येक मैच में गोल किया, लेकिन डिफेंसिव वाइज पिछले तीन मैच में से ही एक ही गोल कंसीड किया। तो परफॉर्मेंस काफी अच्छा रहा पहले से, लेकिन उससे पहले मुकाबला काशिमा एंटलर्स के सामने ये टीम वन जीरो से लॉस कर गई। तो गाइज परफॉर्मेंस इस टीम का भी यही देखने को मिला, अटैकिंग वाइज ये टीम भी गोल करती है प्रत्येक मैच में, लेकिन डिफेंसिव वाइज भी ये टीम कहीं ना कहीं गोल कंसीड कर देती है। तो गाइज अब बात आती है इस मैच का स्कोर लाइन प्रेडिक्शन क्या हो सकता है हमारी स्मॉल लीग टीम बनाने के लिए dream11 पर। तो एक बार नजर डालते हैं स्कोर लाइन प्रेडिक्शन पर। तो गाइस सबसे पहले हमने इन दोनों टीमों को पॉइंट टेबल पर नजर डाली, फिर इन दोनों टीमों को हेड टू हेड मैचेस पर नजर डाली, फिर इन दोनों टीमों को रिसेंट फॉर्म पर नजर डाली। तो गाइस इन तीनों चीजों को एक साथ मद्देनजर रखते हुए इस मैच का स्कोर लाइन प्रेडिक्शन क्या निकल कर आना चाहिए। तो गाइस पॉइंट टेबल का अकॉर्डिंग तो ये दोनों टीमें अटैकिंग वाइज पुअर है मान सकते हो, लेकिन डिफेंसिव वाइज भी कहीं ना कहीं ये दोनों टीमें एक गोल कंसीड पर मैच कर ही देती हैं। और हेड टू हेड में ये चीज़ देखने को मिली, जब भी ये दोनों टीमें आपस में खेलती हैं तो दोनों टीमों की तरफ से इक्वली परफॉर्मेंस देखने को मिला। मतलब सिर्फ दो मैच, मतलब शिमिजू एस-पुल्स ने इस टीम के सामने एक ही मैच विन किया है, बल्कि तीन मैच यहाँ से गाम्बा ओसाका ने विन किए हैं। तो परफॉर्मेंस यहाँ भी आप मान सकते हो इक्वली देखने को मिला है। अब बात करें रिसेंट फॉर्म का अकॉर्डिंग दोनों टीमें अटैकिंग वाइज गोल करती भी हैं फिलहाल के टाइम पर और दोनों टीमें डिफेंसिव वाइज फिलहाल टाइम पर गोल कंसीड भी कर देती हैं। तो गाइस परफॉर्मेंस इक्वली देखने को मिला है तीनों जगह पर। अगर हल्का सा देखा जाए तो यहाँ से शिमिजू S-Pulse की ओर काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिलता है, क्योंकि इसने दो मैच खेले और दो मैच में सिर्फ इस टीम ने दो गोल अटैकिंग वाइज किया, बल्कि डिफेंसिव वाइज इस टीम ने गोल कंसीड नहीं किया, तो आप यहीं से देख सकते हो। और पॉइंट्स टेबल का अकॉर्डिंग भी शिमिजू S-Pulse का जो परफॉर्मेंस अटैकिंग वाइज प्रत्येक मैच में गोल करने का है, एक गोल पर मैच गोल, लेकिन ये टीम का ऐसा परफॉर्मेंस है कभी इस टीम ने गोल किया भी होगा कि किसी टीम के सामने नहीं भी किया होगा, तो इस तरह का परफॉर्मेंस है। लेकिन गाम्बा ओसाका का जो परफॉर्मेंस पॉइंट्स टेबल के अकॉर्डिंग प्रत्येक दो मैच में एक ही गोल करती है, तो इसका भी परफॉर्मेंस आप मान सकते हो काफ़ी डाउन है। तो गाइज मुझे लग रहा है कि इस मैच का स्कोर एंड prediction आपको दोनों टीमों की तरफ से गोल होते नजर आ सकते हैं। क्यों? क्योंकि शिमिजू S-Pulse ये मैच अपना होम ग्राउंड में खेलेगी और होम ग्राउंड में जब गाम्बा ओसाका के सामने खेलती है ना तो इसका परफॉर्मेंस अच्छा नहीं रहता। और गाम्बा ओसाका जब ये सॉरी जब शिमिजू S-Pulse अपने होम ग्राउंड में खेलती है गाम्बा ओसाका के सामने, तो गाम्बा ओसाका इस टीम के सामने गोल करती है। ये चीज़ मैंने देखी है प्रीवियस जो भी जितने मैच हो उन सब के बारे में। और शिमिजू S-Pulse कभी तो गोल करती है और कभी गोल नहीं करती। तो गाइज मुझे लग रहा है कि इस मैच में सिम शिमिजू S-Pulse इस मैच में एक गोल कर सकती है और डिफेंसिव वाइज भी कहीं ना कहीं एक गोल कंसीड कर देती कर सकती है। और इसी के अकॉर्डिंग ही हम अपनी समाल लीग की टीम बनाएंगे, मतलब वन वन के prediction के अनुसार। और वन वन के prediction के अनुसार जो इस मैच की समाल लीग की टीम रहेगी ड्रीम इलेवन पर, वो नजर डालेंगे हम ड्रीम इलेवन पर। उससे पहले बात करेंगे इन दोनों टीमों के प्लेयर्स के बारे में कि कौन से प्लेयर ने कितना गोल और कितना असिस्ट किए हैं। तो एक बार नजर डालेंगे सबसे पहले शिमिजू S-Pulse के प्लेयर्स के बारे में, फिर गाइस बात करेंगे गाम्बा ओसाका के प्लेयर्स के बारे में। उससे पहले अगर आप बिल्कुल नए हो और आपने अभी तक हमारे Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया तो इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन और इस वीडियो को सबसे ऊपर वाले कमेंट में आपको Telegram Channel का लिंक मिलेगा। और याद रहे लिंक के माध्यम से ही सबसे बेस्ट तरीका यही है कि आप उसी से ज्वाइन हो, क्योंकि और कोई तरीका नहीं है हमसे जुड़ने का। मतलब सबसे आसान तरीका यही है कि लिंक के माध्यम से आप Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हो। अब बात करते हैं सीधे मुद्दे की, प्लेयर वाइज कि कौन से प्लेयर ने कितना गोल और कितना असिस्ट किए। तो एक बार नजर डालते हैं शिमिजू S-Pulse के प्लेयर्स के बारे में। तो गाइस शिमिजू S-Pulse की टीम की तरफ से फिलहाल के टाइम पर जो हाईएस्ट गोल टेकर थियागो संटाना, जो इस टीम की तरफ से छह गोल कर चुका है और बाकी के जितने भी प्लेयर हैं उन सभी ने एक एक या दो दो गोल किए हैं। आप यहां से अंदाजा लगा सकते हो कि, कि शिमिजू S-Pulse की तरफ से कोई ऐसा एक रिलायबल प्लेयर अगर नहीं है जो इस टीम की तरफ से अकेले दम पर गोल कर सके। अब आप यहीं से देख सकते हो इन दोनों टीमों ने तेईस तेईस मैच खेले हैं और तेईस तेईस मैच में सिर्फ आप यहाँ से देखो तेईस मैच में से छः ही गोल किए हैं। तो परफॉर्मेंस कितना पुअर रहता है इन दोनों टीमों का अटैकिंग वाइज। तो गाइज यहाँ से जो इंपॉर्टेंट प्लेयर निकल कर आते हैं, मैं एक बार टिक मार्क कर देता हूँ आपके लिए। तो यहाँ से मतलब थियागो संटाना एक इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा, टेरुकी हारा एक इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा और यहाँ से आपके सामने एक प्लेयर और है जिसका नाम आपको काटायामा देखने को मिलेगा। तो इन तीन प्लेयर्स को आप अपनी ड्रीम इलेवन टीम में जरूर पिक करके चलना। अब बात करते हैं असिस्ट के मामले में इस टीम तरफ से कौन से प्लेयर निकल कर आते हैं, तो एक बार नजर डालते हैं।
हाँ तो गाइज असिस्ट के मामले में इस टीम तरफ से केटा नाकामुरा जो कि तीन असिस्ट कर चुका, गोल में इसका नाम नहीं है। वहीं बात करें थियागो संटाना जो कि छह गोल और दो असिस्ट कर चुका है, तो एक इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा, चाहे तो इसे आप वाइस कैप्टन भी बना सकते हो अपनी टीम का। बाकी यहाँ से टेरुकी हारा जो दो गोल कर चुका है, एक असिस्ट कर चुका है। बाकी का आपके सामने सारे प्लेयर्स का रिकॉर्ड आप स्क्रीनशॉट ले लेना। जो यहाँ से इंपॉर्टेंट प्लेयर है फिलहाल के लिए मैंने उनको टिक किया हुआ, उन्हें आप पिक करके चल लेना। अब बात करते हैं सेकंड टीम के जो प्लेयर्स हैं गाम्बा ओसाका के, उनके बारे में कि कौन से प्लेयर ने कितना गोल और कितना असिस्ट किए। तो एक बार नजर डालते हैं गाम्बा ओसाका का प्लेयर्स के बारे में। तो गाइस गाम्बा ओसाका की टीम की तरफ से फिलहाल के टाइम पर जो हाईएस्ट गोल टेकर है पैट्रिक है, जिसने इस टीम की तरफ से छह गोल किए हैं, लेकिन एक गोल इस टीम की तरफ से इसने पेनल्टी में किया। लेकिन कब किया है, जब यहाँ से लिएंड्रो परेरा फील्ड में नहीं थे, उस कंडीशन में यहाँ से बैकअप में पैट्रिक ने पेनल्टी ली थी। तो फर्स्ट चॉइस पेनल्टी टेकर यहाँ से लिएंड्रो परेरा देखने को मिलेंगे, इसे आप जरूर पिक करके चलना अपनी dream11 team में। पांच गोल किए, लेकिन दो गोल तो इस टीम की तरफ से इसने पेनल्टी में किए हैं, तो आप यहीं से अंदाजा लगा सकते हो कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट प्लेयर हो सकता है। वहीं पर बात करें सेकंड मतलब थर्ड हाईएस्ट गोल टेकर इस टीम की तरफ से टकाशी उशामी, जो कि इस टीम की तरफ से छह गोल कर चुका और प्रीवियस सीजन में इस टीम की तरफ से इसने छह गोल किया था, मतलब सेकंड हाईएस्ट गोल टेकर था। तो कहीं ना कहीं ये भी एक इंपॉर्टेंट प्लेयर हो सकता है, लेकिन मैं फिलहाल के लिए इसको अभी टीम में पिक कर कर नहीं चलाऊँ। बाकी यहाँ से थियागो अल्वाइस मतलब अल्वाइस जिसने एक गोल किया और यहाँ से यजीमा जिसने एक गोल किया। बाकी का आप सामने आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, रिकॉर्ड आपके सामने है। जो यहाँ से इंपॉर्टेंट प्लेयर है फिलहाल के लिए मैंने उनको टिक किया हुआ, उन्हें आप अपनी टीम में जरूर पिक करके चल लेना। अब बात करते हैं असिस्ट के मामले में इस टीम तरफ से कौन से प्लेयर निकल कर आते हैं, एक बार नजर डालते हैं। हाँ तो गाइस असिस्ट के मामले में इस टीम तरफ से वेलिंगटन सिल्वा दो असिस्ट निकाल चुका, पैट्रिक एक असिस्ट निकाल चुका, उशामी एक असिस्ट निकाल चुका, यजीमा एक असिस्ट निकाल चुका। यजीमा एक गोल एक असिस्ट निकाल चुका, तो इंपॉर्टेंट रहेगा। पैट्रिक गोल भी असिस्ट भी दोनों में कंट्रीब्यूट है, तो इंपॉर्टेंट रहेगा। और बाकी यहाँ से यामान मतलब यामामोटा यामा मोटो <laughs> जिसने एक असिस्ट निकाला, तो कहीं ना कहीं ये भी एक इंपॉर्टेंट हो सकता है। बाकी का आपके सामने रिकॉर्ड आप स्क्रीनशॉट जरूर लेना, जब लाइनअप आएगी उसका अकॉर्डिंग आप खुद की एक बेहतर टीम भी बना सकते हो, अगर मैं आपको प्रोवाइड भी नहीं कर पाऊँ तो गाइस यहाँ से स्क्रीनशॉट ले लेना। अब बात करते हैं इस मैच का स्कोर लाइन प्रेडिक्शन, हमने वन वन ड्रॉ रखा है और वन वन का प्रेडिक्शन का अनुसार ही इस मैच की हम अपनी स्मॉल लीग टीम बनाएंगे ड्रीम इलेवन। तो नज़र डालते हैं ड्रीम इलेवन की टीम। तो गाइस फिलहाल के लिए ये टीम है जिसमें कैप्टन हमने पैट्रिक को रख के चले और वाइस कैप्टन हम यहाँ से लिएंड्रो परेरा को रख के चले हैं। आप चाहे तो उशामी को यहाँ पर पिक कर सकते हो और थियागो संटाना एक इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा, इसे भी चाहे तो आप वाइस कैप्टन दे सकते हो क्योंकि सेकंड टीम की तरफ से यही फर्स्ट हाईएस्ट गोल टेकर है। और यहाँ से हम नाकायामा को पिक करके चलें और यहाँ से नाकामुरा को पिक करके चलें और यहाँ से यजीमा इसको पिक कर चलें, एक गोल एक असिस्ट कर चुका तो इंपॉर्टेंट रहेगा। मैं फिलहाल के लिए यहाँ से गाम्बा ओसाका को पूरी तरह फेवर करके गया हूँ, मतलब चार डिफेंडर मैंने गाम्बा ओसाका के लिए। तो आफ्टर लाइनअप मतलब लाइनअप का अकॉर्डिंग जो टीम में चेंजिंग होगी, मतलब लाइनअप का अकॉर्डिंग ही पता चलेगा कि टीम ने किस तरह का प्लेयर को जगह दी है स्टार्टिंग लाइनअप में, और उसी के अकॉर्डिंग पता चलेगा कि कौन सी टीम इस मैच में हल्की है और कौन सी स्ट्रॉन्ग है। लेकिन वो अपडेट आपको कहाँ मिलेगी, वो अपडेट आपको हमारे सिर्फ और सिर्फ Telegram Channel पर मिलेगी। Telegram Channel का लिंक हमने आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन और इस वीडियो को सबसे ऊपर वाले कमेंट में दिया हुआ है। आप उन दोनों में से किसी एक से ज्वाइन हो सकते हो, सबसे आसान तरीका हमसे जुड़ने का। अब बात करते हैं सीधे मुद्दे की। अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ उसको सब्सक्राइब जरूर करना। क्यों करना? क्योंकि भाई अब न स्टैंडर्ड की लीग आने वाली है और स्टैंडर्ड लीग की जो भी वीडियो रहेंगी आपके लिए यहाँ पर प्रोवाइड जरूर की जाएंगी। तो thank you very much video complete देखने के लिए, और होप्स आपको वीडियो ये पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो हमारी वीडियो को लाइक करें और हमें यूट्यूब चैनल को प्रमोट करें। तो गाइस उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, और नहीं भी आई तो कोई बात ना, कोशिश करूँगा आपको पसंद आई। Thank you very much video complete देखने के लिए।